बहुत पुरानी बात है, कहीं दूर देश में cinderella नाम की सुंदर लड़की रहती थी। सुंदर होने के साथ साथ cinderella बहुत समझदार और दयालु भी थी। cinderella की माँ बचपन में ही गुजर गई थी। माँ के गुजरने के बाद cinderella के पिता ने दूसरी शादी कर ली थी। अब वह अपने पिता, सौतेली माँ और दो सौतेली बहनों के साथ रहा करती थी। सौतेली माँ और बहनों को cinderella बिल्कुल पसंद नहीं थी। उसकी सुंदरता और समझदारी से वे तीनों हमेशा जलती थी, क्योंकि उसकी दोनों सौतेली बहनों के पास न अच्छी शक्ल थी और न ही अक्ल। एक दिन की बात है, cinderella के पिता को किसी काम के लिए बाहर जाना पड़ा। पीछे से सौतेली माँ ने cinderella के साथ बुरा बर्ताव करना शुरू कर दिया। सबसे पहले तो उसने cinderella की खूबसूरत पोशाक उतरवा ली और उसे नौकरानियों वाले कपड़े पहनवा दिए। इसके बाद उन तीनों ने cinderella के साथ नौकरानी जैसा बर्ताव करना शुरू कर दिए। वो उससे खाना बनवाते, घर की सफाई करवाते, कपड़े बर्तन धुलवाते और घर के बाकी सारे काम करवाते। यहाँ तक कि उन तीनों ने cinderella का कमरा भी ले लिया और उसे स्टोर रूम में रहने के लिए कह दिया। बेचारी cinderella के पास उनकी बात मानने के अलावा कोई चारा नहीं था। आसपास के पेड़ों पर रहने वाले पंछी और स्टोर रूम के चूहों के अलावा cinderella का और कोई दोस्त नहीं था। वह दिन भर काम करती और रात में अपने दोस्तों से बात करते करते सो जाया करती थी। जिस देश में cinderella रहती थी, एक दिन वहां के राजा के सिपाहियों ने बाजार में घोषणा की कि राजकुमार की शादी के लिए राजा ने महल में एक समारोह का आयोजन करवाया है। इस समारोह के लिए उन्होंने नगर की विवाह योग्य सभी लड़कियों को आमंत्रित किया है। cinderella की बहनों ने जैसे ही यह घोषणा सुनी, वे दोनों दौड़ती हुई अपनी मां के पास पहुंची और उन्हें सारी बात बताई। उनकी मां के कहा कि इस समारोह में सबसे सुंदर तुम दोनों ही लगोगी। राजकुमार का विवाह तुम दोनों में से किसी एक के अलावा किसी और के साथ नहीं होगा। इस बात को cinderella ने भी सुना और उसके मन में भी समारोह में जाने की इच्छा हुई, लेकिन इस बारे में अपनी सौतेली माँ से बात करने में उसे बहुत डर लग रहा था। उसकी सौतेली माँ और बहनें समारोह में जाने की तैयारी करने लगी। उन्होंने नए कपड़े सिलवा लिए और नए जूते भी खरीद लिए। वो दोनों हर रोज इस बात का अभ्यास करती थी कि जब वो राजकुमार से मिलेंगी तो क्या बात करेंगी और कैसे बात करेंगी। आखिरकार समारोह का दिन आ ही गया। दोनों बहनें समारोह में जाने के लिए बहुत उत्साहित थी। उन दोनों ने सुबह से ही समारोह में जाने की तैयारी शुरू कर दी थी। cinderella ने भी अपनी दोनों बहनों की मदद की। अपनी बहनों को पूरी तरह तैयार करने के बाद cinderella ने बहुत हिम्मत जुटाई और अपनी सौतेली माँ से पूछा कि माँ, अब मैं भी विवाह योग्य हो गई हूँ, क्या मैं भी समारोह में जा सकती हूँ?
यह सुनकर वे तीनों जोर जोर से हंसने लगी और कहा, राजकुमार को अपने लिए पत्नी चाहिए, नौकरानी नहीं। यह कहकर वो तीनों वहां से चली गई। उनके जाने के बाद cinderella बहुत उदास हो गई और रोने लगी। तभी उसके सामने एक तेज रोशनी आई जिसमें से एक परी निकली। परी ने cinderella को अपने पास बुलाया और कहा, मेरी प्यारी cinderella, मैं जानती हूँ कि तुम क्यों दुखी हो, लेकिन अब तुम्हारे मुस्कुराने का समय आ गया है। तुम भी उस समारोह का हिस्सा बन पाओगी। इसके लिए मुझे सिर्फ एक कद्दू और पांच चूहों की जरूरत है। cinderella कुछ समझ नहीं पाई, लेकिन फिर भी उसने बिल्कुल वैसा ही किया जैसा परी ने कहा। वह दौड़ती हुई किचन में गई और एक बड़ा सा कद्दू उठा लाई। उसके बाद वह स्टोर रूम में गई और अपने मित्र चूहों को ले आई। सब कुछ मिल जाने के बाद परी ने अपनी जादुई छड़ी को घुमाया और कद्दू को एक बग्घी में बदल दिया। फिर वह चूहों की तरफ मुड़ी। उसने चार चूहों को खूबसूरत सफेद घोड़ों और एक चूहे को बग्घी चलाने वाला बना दिया। यह सब देखकर cinderella को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। इससे पहले कि वह कुछ पूछ पाती, परी ने अपनी छड़ी घुमाई और cinderella को एक खूबसूरत राजकुमारी की तरह सजा दिया। उसके शरीर पर एक बहुत सुंदर गाउन था और पैरों में चमचमाते जूते। वह समारोह में जाने के लिए पूरी तरह तैयार थी और इस खुशी से वह फूली नहीं समा रही थी। परी ने cinderella से कहा, अब तुम समारोह में जाने के लिए पूरी तरह तैयार हो, लेकिन ध्यान रखना रात को 12 बजे से पहले तुम्हें घर पहुंचना होगा, क्योंकि 12 बजे के बाद जादू का असर खत्म हो जाएगा और तुम अपने असली रूप में आ जाओगी। cinderella ने परी को धन्यवाद कहा और बग्घी में बैठकर महल की ओर निकल पड़ी। जैसे ही cinderella महल पहुंची, सबकी नजर उस पर आ टिकी। उसकी सौतेली माँ और बहनें भी वहीं थी, लेकिन वह इतनी खूबसूरत लग रही थी कि वे तीनों भी उसे पहचान नहीं पाए। तभी cinderella ने देखा कि राजकुमार सीढ़ियों से उतरते हुए नीचे आ रहे हैं। सब लोग उनकी तरफ देखने लगे। जैसे ही राजकुमार की नजर cinderella पर पड़ी, वे उसे देखते ही रह गए। समारोह में मौजूद सभी राजकुमारियों के पास न जाकर राजकुमार सीधे cinderella के पास आए और अपना हाथ उसकी ओर बढ़ाते हुए कहा कि राजकुमारी, क्या आप मेरे साथ डांस करना पसंद करेंगी? cinderella ने शर्माते हुए अपना हाथ राजकुमार के हाथ में दे दिया और दोनों डांस करने लगे। cinderella राजकुमार के साथ डांस करते करते इतना खो गई कि उसे समय का ध्यान ही नहीं रहा। तभी अचानक उसकी नज़र दीवार पर लगी घड़ी पर गई।
बारह बजने वाले थे और cinderella को परी की बात याद आ गई। परी की चेतावनी याद आते ही वह घबरा गई और राजकुमार को वहीं छोड़कर भाग गई। cinderella को इस तरह अचानक भागता देख राजकुमार उसके पीछे पीछे दौड़े। हड़बड़ी में दौड़ने की वजह से cinderella का एक जूता निकल गया और महल के बाग में ही छूट गया। वह फटाफट अपनी बग्घी में बैठी और घर को लौट गई। जब उसे ढूंढते हुए राजकुमार बाहर आए तो उन्हें बाग में cinderella का जूता मिला। यह देखकर राजकुमार दुखी हो गए और सोचा कि वह cinderella को ढूंढकर ही रहेंगे। अगले दिन राजकुमार ने अपने सिपाहियों को बुलाया और उन्हें जूता थमाते हुए कहा कि शहर के हर घर में जाओ और समारोह में आई हर लड़की को यह जूता पहना कर देखो। जिसके भी पैर में यह जूता आ जाए, उसे यहाँ ले आओ। सिपाहियों ने बिल्कुल ऐसा ही किया। वे शहर के हर घर में गए और समारोह में आई हर लड़की को जूता पहना कर देखा। किसी को जूता छोटा पड़ रहा था और किसी को बड़ा। सारा शहर घूमने के बाद आखिर में सिपाही cinderella के घर पहुंचे। जैसे ही cinderella ने सिपाहियों को देखा तो वह समझ गई कि ये राजकुमार के कहने पर आए हैं और वह खुशी से दरवाजे की तरफ दौड़ी। उसी समय उसकी सौतेली माँ ने उसका रास्ता रोक लिया। सौतेली माँ ने cinderella से पूछा, तुम कहाँ चली? सिपाही उस लड़की के लिए आए हैं जो कल रात समारोह में थी। तुम तो कल आई ही नहीं थी, तो तुम नीचे जाकर क्या करोगी? ऐसा कहकर उन्होंने cinderella को स्टोर रूम में बंद कर दिया और चाबी अपनी जेब में रख ली। जब सिपाही जूता लेकर घर में आए तो उसकी दोनों बहनों ने उस जूते को पहनने की कोशिश की, लेकिन वो दोनों नाकाम रही। वहीं निराश होकर cinderella रोने लगी। उसे रोता देख उसके चूहे मित्र को एक उपाय सूझा। दरवाजे के नीचे से निकलकर वह दौड़ते हुए नीचे गया और चुपके से सौतेली माँ की जेब से चाबी निकाल लाया और cinderella को दे दी। चाबी मिलते ही cinderella ने दरवाज़ा खोला और दौड़ती हुई नीचे गई। सिपाही महल की ओर लौट ही रहे थे कि तभी उन्हें cinderella की आवाज़ आई, मुझे भी जूता पहन कर देखना है। यह सुनकर सौतेली माँ और बहनें हंसने लगी, लेकिन सिपाही ने cinderella को भी जूता पहनने का मौका दिया। जैसे ही उसने पैर जूते में डाला, वह आसानी से उसके पैर में आ गया। यह देखकर सभी चौंक गए और सिपाही ने cinderella से पूछा, क्या यह जूता आपका है? इस पर cinderella ने हाँ में अपना सिर हिलाया। सिपाही cinderella को बग्घी में बिठाकर महल ले गए, जहां उसे देखकर राजकुमार बहुत खुश हुए। उन्होंने cinderella के सामने शादी का प्रस्ताव रखा, जिसे उसने प्रसन्नता से स्वीकार कर लिया। राजकुमार और cinderella की शादी हो गई और वो हमेशा खुशी खुशी महल में रहने लगे। कहानी से सीख।
हमें बुरे वक्त में भी उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। अच्छी सोच रखने वालों के लिए कोई न कोई रास्ता निकल ही आता है।